हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल kamboz sir पर। तो इस वीडियो में देखेंगे class 10th के सब्जेक्ट मैथ्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल, और इससे पहले हम लगभग लगभग 10 पार्ट में आपको वीडियो प्रोवाइड करा चुके हैं जो कि मोस्ट examples की रह चुकी हैं, ठीक है। और इसी वीडियो में आपके लास्ट दो चैप्टर जो बचे हुए हैं, सांख्यिकी और प्रायिकता, इन दोनों चैप्टर के जो most important एग्जाम्पल है वो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट, और जिन बच्चों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखो पहला क्वेश्चन आप देख देख पा रहे हैं, विद्यार्थियों के एक समूह द्वारा एक मोहल्ले के 20 परिवारों पर किए गए सर्वेक्षण के परिणाम स्वरूप विभिन्न परिवारों के सदस्यों की संख्या से संबंधित निम्नलिखित आंकड़े प्राप्त हुए हैं। अब जो एक ऊपर वाली आप टेबल देख रहे हैं ये होती है वर्ग अंतराल, ठीक है। जब आप इसको अपनी नोटबुक में टेबल को बनाएंगे तो इसको आप लिखेंगे वर्ग अंतराल और नीचे होता है आपका बारंबारता, बारंबारता, ठीक है। बहुलक निकालना है तो यहाँ पे मैं आपको सिर्फ सिंपल बहुलक का सूत्र लिख कर देता हूँ, और क्योंकि बहुलक का सूत्र अगर आपको पता है तो क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व कर पाते हैं। तो ये होता है एल ब्रैकेट में F one minus F zero बट्टे दो F one F zero minus F two multiply में एच, ठीक है। ये आपको अगर मान सिंपल देखो ये फॉर्मूला याद है और ये मान अभी मैं आपको सिखा दूंगा कहाँ से कैसे उठाने होते हैं। तो इसमें देखो सबसे पहले तो आपको ये पता चल गया वर्ग अंतराल, फिर दूसरा होता है बारंबारता। फिर बारंबारता वाली टेबल में F1 का मान उठाओ, सिर्फ देखो सिर्फ जो आपको सबसे पहले फोकस करना है F1 के मान पर करना है। F1 भी क्या, अगर मैं सिंपल देखो कुछ अलग से मैं यहाँ पे कुछ पूरा डिफाइन नहीं कर रहा क्योंकि ऑलरेडी मैं पूरी चैप्टर एक्सरसाइज सॉल्व करा चुका हूँ, एनसीईआरटी बुक जो आपकी वो पूरी कंप्लीट सॉल्व है। यहाँ पे मैं सीधा आपको ट्रिक बताऊंगा कि कैसे आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। F1 उठाना है, F1 ये उठा लो, जो सबसे ज़्यादा जो सबसे बड़ी संख्या होगी बारंबारता में उसको उठा लो। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं F1, यहाँ हम लिख लेते हैं F1 हमें सबसे बड़ी संख्या मिल गई 8। अब इससे एक पीछे जाओगे, जब पीछे जाएंगे यानी F0 पर जाएंगे तो ये आपका कितना हो जाएगा 7। फिर इससे एक आगे जाओ वो हो जाएगा आपका F2, वो कितना है 2, ठीक हो गया, इतना पता चल गया। फिर उसके ऊपर जाओ, जब हम ऊपर जाएंगे तो इसके सामने वाली जो संख्या होगी, जो वर्ग अंतराल में छोटी वाली संख्या होगी, वो आपका हो जाएगा क्या बच्चों L। तो L का मान कितना हो जाएगा 3, ठीक है। और उसके बाद फिर अगला जो स्टेप आपने देखना है वो देखना है H। अब H देखो क्या होता है, H होता है इन दोनों के बीच का अंतर, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या माइनस करना हमेशा जो आएगा वो आपका क्या हो जाएगा H हो जाएगा। क्लियर हो गया, सारे मान आपको यहाँ पे मिल गए। देखो L है, L का मान यहाँ आपने ढूंढ लिया 3, और F1 हो गया आपका 8, F0 हो गया 7, F2 हो गया 2 और H इधर आ गया कितना आपका 2। सारे मान आपने इजीली निकाल लिए। अगर नहीं समझ में आया तो एक बार वीडियो को जरूर थोड़ा सा पीछे करके फिर से एक बार देखना कैसे कैसे हमने मान उठाए। तो अब मान रख देते हैं सिंपली, L का मान हो जाएगा 3 प्लस, ठीक है, 3 के बाद हमने यहाँ पे लगा दिया प्लस, जैसे जैसे क्वेश्चन में किया फॉर्मूले में है वो वो मान हमने यहाँ पे रख देना है। F1 का मान है आपके पास 8, F0 है 7 बट्टे 2 गुणा F1, F1 का मान 8 माइनस F0 का मान 7 माइनस F2 का मान 2, मान हम रख दिए, H का मान भी कितना है 2। सॉल्व करते हैं 3, और यहाँ पे देखो 8 में 7 जाएगा, बचेगा आपके पास 1, और सामने क्या है प्लस यहाँ पे प्लस में भी रहने देते हैं, इधर आ जाएगा आपका एक बट्टे प्लस आ जाएगा एक और पूरे के बट्टे में आठ दूनी हो जाएगा सोलह, और देखो ये दोनों माइनस में है, कितना आ जाएगा घटा करके नौ, सॉरी घटा कर कह रहा हूँ सात में से दो, इन दोनों को जोड़ेंगे तो आ जाएगा नौ गुणा में दो, तीन प्लस एक बट्टे सोलह में से अब घटाना है कितना बच्चों, नौ, तो सोलह में से नौ घटाओगे कितना बचेगा, जल्दी से घटा करके बताओ मुझे, सोलह में से कितना घटाना है नौ, एक इधर यानी आ जाएगा सात, गुणा में कितना है बच्चों आपके पास दो, ठीक हो गया, इतना आपके पास बच रहा है। अब आगे चलते हैं, तो यहाँ पे देखो तीन प्लस यहाँ पे दो की गुणा जब आप एक से कराएंगे दो और बट्टे में आ जाएगा सात, और आप इसको चाहे तो सॉल्व कर लो या फिर सीधे सीधे यहाँ पे आगे सॉल्व नहीं करना है, सिंपल सात को दो से भाग दे दो, सात को दो से भाग देंगे तो पॉइंट लगेगा जीरो, सात दूनी चौदह, कितना बचेगा छः, पॉइंट लगा चुके हैं एक जीरो बढ़ जाएगा, सात सत्तर उनचास, सात अट्ठे छप्पन, सात अट्ठे छप्पन आ जाएगा ना, तो यहाँ पे हमने लिख लिया छप्पन, फिर बचा चार, ठीक हो गया, फिर ऑलरेडी पॉइंट है हमारे पास तो फिर एक जीरो बढ़ जाएगा, सात पंजा हो जाएगा पैंतीस, कितना आ जाएगा पॉइंट दो आठ पाँच, तो इधर तीन है प्लस का पॉइंट दो आठ पाँच लिखा, इन दोनों को जोड़ेंगे तो आ जाएगा तीन दशमलव दो आठ पाँच। क्या निकालना था, बहुलक निकालना था, तो आपका बहुलक निकल करके आ गया कितना तीन दशमलव दो आठ पाँच। मेन है आपका फॉर्मूला जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इस फॉर्मूले को याद कर लीजिए और उसके बाद कौन सा मान कहाँ से उठाना है उसको समझ लीजिए। इस क्वेश्चन में और कुछ है नहीं करने जैसा, तो I hope कि ये पहला क्वेश्चन आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं किसी स्कूल की कक्षा दस की इक्यावन लड़कियों की ऊंचाइयों का एक सर्वेक्षण किया गया है और निम्नलिखित आंकड़े प्राप्त किए गए हैं। अब क्वेश्चन में ये बोल दिया कि कुल लड़कियां जो हैं इक्यावन, और जब भी आप एक चीज़ यहाँ पे ध्यान से सुनेंगे जो मैं बताने जा रहा हूँ वो क्या है, यहाँ पे देखो जो आप इधर टेबल देख रहे हैं क्या लिखा हुआ है, से कम लिखा हुआ है, है ना, से कम लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है, आपको जो सामने वैल्यू दी होगी यानी जो लड़कियों की संख्या है वो जो वैल्यू होगी वो हो जाएगी क्या आपकी सी एफ यानी संचयी बारंबारता इसको बोलेंगे आप। ये जो टेबल है वो किसकी है, संचयी बारंबारता की है, क्योंकि अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा क्योंकि जब आप माध्यक करते हैं तो आपको तीन टेबल चाहिए होती है। एक टेबल तो आपकी वो होती है वर्ग अंतराल की। अब मैं पहले थोड़ा सा वीडियो को रोक करके वो टेबल बना लेता हूँ, उसके बाद आगे का सॉल्यूशन देखेंगे, तो आप कंटिन्यू देखिए। तो टेबल बच्चों मैं बना चुका हूँ, इस तरह से आपने ये पूरी टेबल बना लेनी है, ठीक है। ये सारे मान जैसे आपको क्वेश्चन में दे रखे थे वो मान मैंने यहाँ पे अलग से रख दिए हैं। अब इसमें जो आपको समझना है वो ध्यान से देखेंगे। जैसे इसमें देखो जब आपका माध्यक वाला क्वेश्चन इस तरह से आ जाएगा से कम करके, तो आपने सीधा ये ध्यान रखना है कि जो आपकी ये अगली टेबल रहेगी, ठीक है, कुछ भी लिखा हो वहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो उस टेबल को आपने सीधे सीधे उठा करके तीसरे नंबर वाली टेबल में डाल देना और वो आपने लिख देना है संचय बारंबारता। और संचय बारंबारता क्या होती है उससे पहले माध्यक का सूत्र देख लेते हैं, क्योंकि माध्यक का सूत्र अगर आपको समझ में आ गया तो ये क्वेश्चन आपके लिए कुछ भी नहीं रह जाता है। माध्यक बराबर होता है बच्चों एल प्लस ब्रैकेट में एन बट्टे दो माइनस सी एफ बट्टे में एफ और गुणा में आ जाता है आपका एच। ये फॉर्मूला याद रखना है आपने। अब देखो यहाँ पे सी एफ वाली टेबल आपकी ये हो गई, ठीक है, एन बट्टे दो, एन आपका कहाँ से निकलेगा, एन यहाँ से निकलेगा, ठीक है, और ये आपका एन है, और कैसे आया वो भी आपको समझ में आ जाएगा। एफ का मान भी इस टेबल से निकलेगा, एच का मान भी यहीं से निकलेगा। आप सिंपल देखो कैसे कैसे आपने मान लिखने हैं, बट मेन जो है बारंबारता, बारंबारता वाली टेबल आपको नहीं दी हुई है। ध्यान रखना है कि जब क्वेश्चन आपसे इस तरह से दे दे, इस तरह से दिया हो कि से कम है, से कम है, तो यहाँ पे देखो 140 से कम, तो हमने पहला वाला तो लिख लिया 140 से कम, अगला है देखो 145 से कम, और जब हम 145 पे जाएंगे उससे अगला वाला देखो कितना 140, जब हम 145 से आ, कम करेंगे तो वो 140 पे जाएगा क्योंकि ऑलरेडी 140 से कम है ही। तो यहाँ पे देखो 140 से 145, ठीक है। फिर अगला वाला है 150 से कम, है ना, अगला वाला 150 से कम है तो 145 से 150 हो जाएगा। ऐसे ही पाँच पाँच का ये अंतर आपको देखने को मिल जाएगा। अब आती है बारी बारंबारता वाली टेबल निकालने की। तो इस ये टेबल देखो, जैसे अगर आपको याद हो, अगर आपने एनसीईआरटी वाले क्वेश्चन कर रखे हैं, मैंने ऑलरेडी उसका सॉल्यूशन दे रखा है। तो जब हम एफ से सी एफ वाली टेबल बनाते हैं उसमें क्या होता है, मान लो ये आपकी कोई संख्या लिखी है तीन, तो जब आप सी एफ निकालते हैं तो पहली संख्या वैसे की वैसे सेम टू सेम आ जाती है। फिर इस तरह से हम क्रॉस करके जोड़ते जाते हैं, चार में पाँच जोड़ेंगे आ जाएगा नौ, फिर नौ में छः जोड़ेंगे तो आ जाएगा पंद्रह, ठीक है। तो अब आपको यहाँ सी एफ दे रखा है, अब आपको क्या निकालना है, एफ निकालना है। तो इसके लिए अब आप क्या करेंगे, पहली टेबल को वैसे का वैसे लिखेंगे, यानी अब यहाँ हम क्या करेंगे, उल्टा चलेंगे। फिर इसमें से आप क्या करेंगे, ये जोड़ते जाएंगे, ठीक है, सॉरी जोड़ते नहीं जाएंगे। फिर इसमें से आप ये घटाएंगे, देखो नौ है, नौ में से आप ऊपर वाले को घटाएंगे चार, नौ में से चार घटाएंगे कितना बचेगा पाँच। ऐसे ही फिर अगले वाले टेबल में से घटाएंगे तो ये वापस संख्या आ जाएगी, ठीक है। चलते हैं अब यहाँ पे देखो, पहला वाला सेम टू सेम आ जाएगा, यानी चार का चार, फिर ग्यारह में से चार घटाओ, यानी इस तरह से आप ऊपर अपने से ऊपर वाली संख्या को घटाते जाएंगे, ये ध्यान रखना है। ऊपर वाली संख्या प्रत्येक एक दूसरे से माइनस होती जाएगी। ये तीन आपने बनाने नहीं, सिर्फ समझाने के लिए। पहली संख्या वैसे की वैसे, फिर ग्यारह में से चार घटाओ कितना बचेगा, जल्दी से बताओ, सात, ठीक है। ऐसे ही उनतीस में से ग्यारह माइनस करेंगे बचेगा अठारह, फिर चालीस में से उनतीस माइनस करेंगे बचेगा ग्यारह, छियालीस में से चालीस माइनस करेंगे बचेगा छः, और इक्यावन में से छियालीस माइनस करेंगे बचेगा पाँच, ठीक है। और आपने ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो योग आएगा वही यहाँ पर भी आना चाहिए, ठीक है, तभी वो आपकी सी एफ की टेबल होती है। इसको भी आपने ध्यान नहीं रखना है, बस सिंपल ये देखो कि इस तरह से आपने बारंबारता निकाल लेना। अब इन सबको जोड़ो, देखो इक्यावन आएगा, सात और चार ग्यारह, ग्यारह में आठ जोड़ा उन्नीस, उन्नीस में एक जोड़ा बीस, ठीक है, बीस में छः जोड़ा छब्बीस, छब्बीस में पाँच जोड़ा इकतीस, इकतीस के एक हासिल लग गया तीन, फिर एक और दो और तीन कितना हो जाएगा पाँच, इक्यावन, यानी एन का मान बच्चों कितना आ गया आपके पास, इक्यावन आ गया, ठीक है। इस तरह से आपको पहली टेबल, अगर मान लो ये से कम नहीं दे रखा है तो सिंपल सा जो दूसरी टेबल रहेगी वो बारंबारता वाली, फिर आपने सी एफ निकालना है। अभी एक क्वेश्चन और आएगा जैसे जहां पर आपको मैं सी एफ निकालना भी बताऊंगा। फिलहाल अभी आपको ये समझ में आ गया बारंबारता कैसे निकालना और से कम वाले क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है।
अब अगला जो स्टेप है, आप फॉर्मूला देख रहे हैं ना, फॉर्मूला आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि माध्यक बराबर क्या होता है, एल प्लस एन बट्टे दो माइनस सी एफ बट्टे एफ गुणा एच। तो अब यहाँ पे ये मान कहाँ से आएंगे, तो उसके लिए अगला काम आपने जो करना है वो निकालना है माध्यक वर्ग। ठीक है, तो माध्यक वर्ग कैसे निकलेगा, सिंपल सा देख लीजिए। माध्यक वर्ग निकालने के लिए आपने क्या करना है, एन बट्टे दो करना है। क्या कर देना बच्चों आपने, एन बट्टे दो। एन का मान दे रखा आपको इक्यावन बट्टे में दो, इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा पच्चीस दशमलव पाँच। क्या आ गया, पच्चीस दशमलव पाँच। अब ये जो आपने देखना है पच्चीस दशमलव पाँच, सिंपल आपने क्या जाना है, ये देख लेना है कि ये जो प्रेक्षण है किस वाले में आएगा पच्चीस दशमलव पाँच, ठीक है, यानी किससे पहले आएगा। तो ये देखोगे आप इस उनतीस के आसपास बैठेगा बैठेगा। तो सिंपल जब आपको ये पता चल जाएगा कि पच्चीस दशमलव पाँच किससे पहले आ, किससे जस्ट पहले आ रहा है, तो इस उनतीस से पहले आएगा। तो इसी टेबल को आपने बना देना है एफ, इसके क्रॉस में बन जाएगा आपका सी एफ, ठीक है, और इन दोनों के बीच का अंतर जो बनेगा वो बनेगा एच, और जो सामने वाली संख्या होगी, सामने वाली संख्या होगी वो बन जाएगा एल। ठीक है, ध्यान से सुन लो एक बार कि आपका जो माध्यिक वर्ग आया पच्चीस दशमलव पाँच। अब ये देखना है कि ये किस संख्या से, इसमें सी एफ वाली टेबल में किससे जस्ट पहले आ रहा है, जस्ट कौन सी संख्या से पहले आ रहा है, तो आप देखेंगे ट्वेंटी नाइन है ना, ट्वेंटी नाइन से जस्ट पहले आएगा। तो उसी टेबल के सीधे जाना है आपने बारंबारता वाली टेबल में, वहां से आपने एफ उठा लेना है। ठीक हो गया। और जिस टेबल से यहाँ जस्ट आपने कहा कि ऊपर आएगा, तो उस वाले टेबल को आपने क्या बना देना है, सी एफ बना देना, उस ऊपर वाली संख्या को आपने सी एफ बना देना है। फिर जो आपका एफ है उसके सामने वाली टेबल, यानी जो आपकी दोनों संख्याएं निम्न वर्ग और उच्च वर्ग, इन दोनों का अंतर आपका एच हो जाएगा, और जो निम्न वर्ग होगा वही आपका एल बन जाएगा। सूत्र यहाँ आप देख ही चुके हैं, तो सिंपल मैं सूत्र में मान रखता हूँ। पहले है एल, तो एल हो जाएगा आपका कितना, एक सौ पैंतालीस, फिर आपका प्लस ब्रैकेट में एन बट्टे दो, और एन बट्टे दो ऑलरेडी आप पच्चीस दशमलव पाँच निकाल ही चुके हैं, पच्चीस दशमलव पाँच। फिर आपका है माइनस का सी एफ, मैंने माइनस लगा दिया, और सी एफ का मान कितना है बच्चों आपके पास, ग्यारह, बट्टे में क्या है एफ, और एफ है आपके पास अठारह, और गुणा में है एच, और एच कितना है आपके पास एक सौ पचास में पैंतालीस घटाएंगे पाँच। सारे मान आपने रख दिए, सॉल्व करते हैं। एक सौ पैंतालीस प्लस पच्चीस दशमलव पाँच में से जब आप घटाओगे बच्चों ग्यारह, तो ये देखते हैं कितना बचता है, पच्चीस दशमलव पाँच में से घटाएंगे कितना, ग्यारह। ठीक है, तो यहाँ पे पाँच का तो पाँच आ ही जाएगा, पाँच में से एक जाएगा चार, और दो में से एक जाएगा एक, कितना बचा चौदह दशमलव पाँच, चौदह दशमलव पाँच बट्टे में अट्ठारह और गुणा में पाँच। अब इस पाँच की मल्टीप्लाई करा दो अंदर, पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस के पाँच हासिल लगा दो, पाँच को बीस और दो बाईस, और यहाँ पे पॉइंट लगा, पॉइंट लगा दिया, पाँच कम पाँच, पाँच और दो सात, बहत्तर दशमलव पाँच बट्टे अठारह। और ये अभी पूरे के बट्टे में नहीं है, बट्टे में नहीं है, सिर्फ किसके बट्टे में, बहत्तर दशमलव पाँच बट्टे अठारह। ठीक है, अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे इस पूरे को, बहत्तर दशमलव पाँच और बट्टे अट्ठारह को, तो ये हो जाएगा देखो अठारह छत्तीस चौवन अठारह चौको बहत्तर, पॉइंट लगाया, पाँच में भाग जाएगा नहीं, है ना। तो इस, इसको देखो बहत्तर दशमलव पाँच को हम सीधे सीधे कैलकुलेटर से भाग में आपको देखे दिखा देता हूँ, क्योंकि कई बार आपको कन्फ्यूजन भी हो जाएगी। बहत्तर दशमलव पाँच गुणा सॉरी डिवाइडेड बाई अठारह, ध्यान से देखेंगे, बहत्तर दशमलव पाँच भाग देना हमने अठारह से, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका चार दशमलव जीरो दो, कितना आ गया चार दशमलव जीरो दो, यानी इधर आपके पास एक सौ पैंतालीस, इधर आ जाएगा चार दशमलव जीरो दो। अब इन दोनों को जोड़ दो, एक सौ पैंतालीस में चार जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ उनचास दशमलव जीरो दो, यही आपका क्या हो जाएगा फाइनल आंसर हो जाएगा। I hope कि ये पूरा क्वेश्चन आप अच्छे से समझ गए होंगे। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देख रहे हैं बच्चों, इसमें कहा है निम्नलिखित आंकड़ों का माध्यक 525 से यदि बारंबारताओं का योग 100 है तो x तथा y का मान ज्ञात कीजिए। अब इसमें ऑलरेडी आपको क्या दे रखा है बच्चों, वर्ग अंतराल सही दे रखा है, जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में था कि से कम से कम, तब आपने जो टेबल बनाई थी वो बारंबारता की बनाई थी। अब यहाँ पे वर्ग अंतराल भी सही है, बारंबारता भी टेबल आपको ऑलरेडी दे रखी है। अब सिंपल जो आपने एक टेबल बनानी, देखो माध्यक है तो माध्यक के लिए आपको एक टेबल बनानी होती है कौन सी, सी एफ वाली, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे सी एफ की एक टेबल और बना देता हूँ इधर साइड में। ये टेबल तो आपकी बनी है, सिर्फ एक लाइन यहाँ पे हम ड्रॉ कर देते हैं ताकि आप लोग और अच्छे से इसको समझ पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक लाइन और ड्रॉ हो चुकी है आपकी, और ये जो टेबल है आपकी कौन सी रहेगी, संचयी बारंबारता, ठीक है। संचयी बारंबारता को हम क्या बोलते हैं इंग्लिश में, कम्यूटेटिव फ्रिक्वेंसी, ठीक है। इसको हम सी एफ का नाम दे देते हैं। और जो सी एफ आपका बनेगा देखो कैसे बनता है, अभी मैंने आप, आ, पिछले क्वेश्चन बताया, जो पहली संख्या है कि वो सेम टू सेम वैसे ही इसको नोट कर लेना है दो, फिर उसके बाद क्रॉस जोड़ते जाना है, दो में पाँच जोड़ेंगे हो जाएगा सात, फिर सात में जोड़ेंगे एक्स तो हो जाएगा सेवन प्लस एक्स। फिर आगे चलते हैं, इसको मैं थोड़ा सा और जूम कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो आपका क्या आ गया सेवन प्लस एक्स, और अगले वाले पे चलते हैं, फिर सेवन प्लस एक्स के बाद फिर आप इस तरह से जोड़ेंगे, देखो सात में एक्स जोड़ा सेवन प्लस एक्स हो गया, फिर सात में बारह जोड़ो क्योंकि संख्या है सात और नौ, सात और दो हो जाएगा उन्नीस प्लस एक्स, फिर आगे जोड़ो, क्या जोड़ना है इसमें, उन्नीस आ गया, फिर आप इसमें जोड़ोगे उन्नीस में सत्रह, तो ये बन जाएगा बच्चों आपका कितना छत्तीस प्लस एक्स, छत्तीस प्लस एक्स। ऐसे आप आगे जोड़ो बीस, छत्तीस में बीस जोड़ेगा आ जाएगा छप्पन प्लस एक्स, फिर छप्पन में देखो आगे वाई जोड़ना है तो वाई इसमें जोड़ेगा नहीं, इसको हम अलग से लिख लेते हैं एक्स क्योंकि चरपद है एक्स प्लस वाई। फिर छप्पन में नौ जोड़ेंगे तो हो जाएगा आपको कितना पैंसठ यानी यहाँ पे लिखेंगे आप पैंसठ प्लस एक्स प्लस वाई, फिर पैंसठ में आप सात जोड़ेंगे, यानी इस तरह से ये जुड़ता जाएगा क्रॉस क्रॉस, ये आपने ध्यान में रखना है। इस तरह से ये क्रॉस आपने जोड़ना है। पहली संख्या सिर्फ आएगी सीधे वैसे का वैसे और उसके बाद क्रॉस जोड़ना है। यहाँ पे देखो पैंसठ प्लस एक्स प्लस वाई आ गया, फिर उसके बाद पैंसठ में सात जोड़ो हो जाएगा कितना, पैंसठ में सात जोड़ेंगे तो आ जाएगा बहत्तर प्लस एक्स प्लस वाई, फिर बहत्तर में कितना जोड़ो चार, तो ये हो जाएगा छिहत्तर प्लस एक्स प्लस वाई। सारे मान आपको मिल चुके हैं। अब अगला जो स्टेप आपने करना है वो ध्यान से देखेंगे, ठीक है। इन सबको जोड़ने की ज़रूरत है क्या आप लोगों को, जोड़ लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको देखो क्या कहा है, आंकड़ों का माध्यक 525 और बारंबारताओं का योग, और यहाँ पे योग आपको दे रखा है कितना 100। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए एक अलग से लाइन, योग बराबर आपको दे रखा है कितना 100, ठीक है। और आपको ये पता होना चाहिए जो योग होता है वो इस आखिरी वाली जो आपकी सी एफ वाली टेबल में आखिरी संख्या होती है उसके बराबर होता है, ध्यान रखना अगर आपको नहीं पता था। यानी जो योग होगा इनका बारंबारता होगा वो इसके बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो पहला समीकरण तो एक यहाँ से उठाते हैं, क्या समीकरण उठेगा आपका कि छिहत्तर प्लस एक्स प्लस वाई बराबर कितना सौ। तो यहाँ से आप एक्स प्लस वाई को एक रैखिक समीकरण के रूप में ले आइए, तो सौ प्लस का क्षेत्र इधर आएगा तो माइनस का क्षेत्र हो जाएगा, बचेगा आपके पास एक्स प्लस वाई बराबर सौ में से क्षेत्र घटाएंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास चौबीस। इसको आप समीकरण नंबर एक मान लिया, ठीक है। यानी एक्स प्लस वाई बराबर आ गया कितना चौबीस। अब अगला स्टेप जो आपने करना है, एक तो आपको क्या पता होना चाहिए, माध्यक का सूत्र पता होना चाहिए। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं माध्यक, ठीक है। माध्यक बराबर आपका क्या होता है, एल प्लस एन बट्टे दो माइनस सी एफ बट्टे में एफ और गुणा में आ जाएगा क्या बच्चों आपका एच, ठीक है। इसको गुणा में लिख लेते हैं, मल्टीप्लाई में आ जाएगा एच। फॉर्मूला देख लिया आपने। अब यहाँ पे एल एन बटे दो सी एफ एफ एच ये कहाँ से आएगा, इसके लिए आपको जाना पड़ेगा कहाँ पे, यहाँ सबसे ऊपर माध्यक दे रखा आपको कितना 525। अब इस 525 को आपको ले आना वर्ग अंतराल में, और ये देखो 525 किस वाले के बीच में आएगा, तो 525 देखो 500 और 600 के बीच में आएगा। इतना आपको समझ में आ गया। जब आपको ये पता चल गया कि 525 इन दोनों के बीच में आएगा, तो जो छोटी वाली संख्या होगी इसमें वो आपकी बनेगी कौन सी, एल, और इन दोनों के बीच का जो अंतर होगा, ठीक है, 500 और 600, जब आप बड़ी संख्या में छोटी संख्या घटाएंगे तो वो आपको मिल जाएगा एच बराबर कितना 100। क्लियर होगा। फिर आप उसी टेबल के बिल्कुल सीध में आएंगे बिना कहीं मुड़े हुए, तो ये जो आपको मिलेगा वो मिल जाएगा किसका मान, एफ का मान। फिर आपने क्या करना है, थोड़ा सा मोड़ना है और एक स्टेप ऊपर जाना है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा मोड़ना है और एक स्टेप ऊपर की तरफ जाना है। ये जो आपको मिलेगा वो बन जाएगा आपका सी एफ, ठीक है। सारे मान आपको मिल चुके हैं लगभग, तो अब यही मान हम यहाँ पे ऊपर ले चलते हैं। तो पहले हम लिख लेते हैं एल का मान, एल बराबर बच्चों कितना हो गया 500, भी मैंने आपको दिखाया कैसे निकाला। फिर आते हैं नीचे एच के मान पर, एच है आपका कितना 100। फिर चलते हैं हम किसके, सी एफ के मान पर, सी एफ का मान है छत्तीस प्लस एक्स, छत्तीस प्लस एक्स। फिर है आपका एफ का मान, एफ है आपका कितना 20, कहीं पे भी लिख सकते हैं आप, आगे पीछे कोई दिक्कत नहीं है। एच हो गया, एल हो गया, सी एफ हो गया, एफ हो गया, और यहाँ पे एन बट्टे दो, तो एन का मान आपका कितना है 100, एन आपका होता है योग, ठीक है, इसको हम एन बोलते हैं, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं एन कितना है 100। तो अब जब आप 100 बट्टे दो करेंगे तो आपका क्या निकल करके आ जाएगा 50। सारे मान आपको मिल गए। अब सिंपली क्या कर लेते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। मान रख दो फटाफट, माध्यक एल का मान 500, फिर उसके बाद आगे चलते हैं, आपने क्या रख दिया 500 रख दिया, और अगला स्टेप जो रहेगा, और एक चीज़ और जो आपको दे रखी है माध्यक सॉरी माध्यक ऑलरेडी दे रखा है ना, तो यहाँ पे इसको मैं थोड़ा सा कर लेता हूँ सही। माध्यक आपको माध्यक वर्ग ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया हुआ, मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखा दिया कि 525 दे रखा है। तो फॉर्मूला देखो माध्यक है, माध्यक के नीचे मैंने 525 रखा, फिर एल बराबर हो गया आपका कितना 500। फिर आगे चलते हैं प्लस एन बट्टे दो, एन का मान अभी आपने निकाल लिया, एन बट्टे दो का मान 50 minus C F, C F का मान अभी आपने लिखा कितना छत्तीस प्लस एक्स, इसको आप ब्रैकेट में लिखेंगे हमेशा, कारण नहीं बताऊंगा, सिर्फ आपने ब्रैकेट में रखना है। कारण ये है कि जब आप ब्रैकेट में नहीं रखेंगे तो ये माइनस छत्तीस का हो जाएगा और प्लस एक्स रहेगा ये वैसे का वैसे, बट जब आप इसको माइनस में रखेंगे, सॉरी ब्रैकेट में रखेंगे तो दोनों माइनस के निकलेंगे ब्रैकेट ओपन करने पर, ठीक है, ये ध्यान रखना है, गड़बड़ नहीं करना है। बट्टे में आपका एफ, एफ का मान है आपके पास 20, सारे मान लगभग आपने रख दिए हैं। एक मान बचा है किसका, एच का, और एच आपके पास कितना है 100। अब आपने सारे मान रख दिए हैं। अब यहाँ पे x का मान निकलेगा और वो x का मान ऊपर जो आपने समीकरण बनाया था वहाँ पे रख देना सिंपल। अब देखो 525 प्लस का कितना है इधर 500, ठीक है, यहाँ पे देखो प्लस का 500, जब आप इधर लाओगे तो माइनस का 500 हो जाएगा। अब बचा बराबर इधर 50, ब्रैकेट को खोलेंगे तो हो जाएगा माइनस का 36, फिर माइनस प्लस हो जाएगा माइनस का x, पूरे के बट्टे में 20 गुणा में 100, तो यहाँ से भाग दे दो, 20 पंजे हो जाएगा कितना 100, कंप्लीट। और आगे देखते हैं, या अभी इसको कट मत करो नहीं तो फिर कई बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे। यहाँ पे 500 में से 525 घटा, कितना बचेगा आपके पास, 25। ऐसे ही 50 में से 36 माइनस कर दो, 50 में से 36 माइनस करेंगे तो आपके पास जो बचेगा वो बच जाएगा 14। 14 माइनस एक्स, ब्रैकेट में इसको रखो, बट्टे में 20 है ही, गुणा में 100, यहाँ पे आ जाएगा 20 पंजे 100। अब देखो ये गुणा में 5 है, बराबर किधर लाओगे किसमें आ जाएगा, बट्टे में, इधर बचेगा आपके पास 14 माइनस एक्स। डाउट नहीं होना चाहिए, 5 पंजे हो जाएगा कितना, 25, इधर आपका 14 माइनस एक्स। इस माइनस एक्स को जब आप बराबर किधर लाओगे तो हो जाएगा प्लस का एक्स, इधर 14 प्लस का 5 है, बराबर किधर लाओगे तो हो जाएगा माइनस का 5। तो यहाँ से एक्स का मान कितना निकल जाएगा, 9। क्लियर हो गया, कितना मिल गया आपको एक्स का मान, 9। आगे देखते हैं, एक्स का मान निकल गया। अब सिंपल आपने क्या रखना है, एक्स का मान समीकरण एक में रखने पर, यहाँ पर रख दो एक्स का मान, एक्स का मान समीकरण एक में रखने पर। समीकरण एक आपका था एक्स प्लस वाई बराबर चौबीस, एक्स का मान निकाला आपने नौ प्लस वाई बराबर चौबीस, वाई बराबर आ जाएगा आपका चौबीस माइनस नौ। तो चौबीस में से जब आप नौ घटाएंगे तो वाई बचेगा आपके पास पंद्रह। क्वेश्चन में आपसे एक्स और वाई का मान ही पूछा था, एक्स बराबर आ गया नौ और वाई बराबर आ गया पंद्रह। I hope कि ये पूरा क्वेश्चन आप अच्छे से समझ गए होंगे और कोई भी डाउट आपके मन में नहीं रह गया होगा। और ये जो आपका चैप्टर फोर्टीन था सांख्यिकी, उसमें सिर्फ इतने ही क्वेश्चन आपके एग्जाम्पल में से आने वाले हैं इस बार, इन्हीं में से एक एग्जाम्पल आएगा ही आएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। अब अगला जो है वो है प्रायिकता। तो पहले तो मैं आपको यहाँ प्रायिकता का सूत्र लिख देता हूँ, ठीक है। प्रायिकता किसी घटना के होने की प्रायिकता, ये है होने की प्रायिकता। बस ये दो सूत्र आपने याद रखने। होने की प्रायिकता होता है आपका अनुकूल परिणाम, अनुकूल परिणाम बट्टे कुल संभावित परिणाम, कुल संभावित परिणाम। होने की प्रायिकता को हम दिखाते हैं किससे, पी ई से, प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट, ठीक है। और पी ई बार होता है आपका घटना के घटित ना होने की प्रायिकता, यह है ना होने की प्रायिकता, ना होने की प्रायिकता। ये होता है बच्चों एक माइनस होने की प्रायिकता, और होने की प्रायिकता आप इस तरह से निकाल लेंगे तो यानी एक माइनस हो जाएगा आपका पी ई। ठीक है, इतना आपको ध्यान रखना है और याद रखना है, इसके अलावा और कुछ आपको एक्स्ट्रा याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, इन दोनों चीज़ों को आपने याद कर लेना है। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं कि क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा है। बोला है दो खिलाड़ी संगीता और रेशमा टेनिस का एक मैच खेलते हैं, यह ज्ञात है कि संगीता द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता कितनी है, जीरो दशमलव छः दो है। ठीक है, फिर है रेशमा के जीतने की प्रायिकता बताओ। तो पहले तो हम क्या देखते हैं, रेशमा के जीतने की प्रायिकता निकालनी है। हम इसमें सिंपल क्या लिख सकते हैं, अगर हम थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज़ करें कि अगर संगीता जीरो दशमलव छः दो जीत रही है तो अगर मैं सौ में से माइनस कर दूंगा जीरो दशमलव छः दो को, तो बाकी अब सॉरी पूरे में से नहीं, एक में से माइनस करेंगे। ठीक है, क्योंकि जो आपका ये है पूरा प्रायिकता होती है एक, एक में से अब आप जब पॉइंट छः जीरो दशमलव छः दो को माइनस करेंगे जो आपका बचेगा वो आपकी क्या हो जाएगी, रेशमा के जीतने की प्रायिकता हो जाएगी। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सिंपल जो आपने रखना है, क्योंकि हमने तो उसको मेथड से करना है, जो आपकी प्रायिकता वाला सूत्र है, अगर हम इसके अकॉर्डिंग इसको करते हैं सॉल्व तो देखो क्या हो जाएगा। अनुकूल परिणाम, पहले तो हम क्या लिखेंगे, रेशमा के जीतने के अनुकूल परिणाम, रेशमा के जीतने के अनुकूल परिणाम, जीतने के अनुकूल परिणाम। अब रेशमा के जीतने के अनुकूल परिणाम कोई बता बता सकता है बच्चों मेरे को जल्दी से? देखो रेशमा के जीतने के अनुकूल परिणाम, तो सिंपल अनुकूल परिणाम या फिर सीधे सीधे हम यहाँ पे प्रायिकता लिख दें। ठीक है, अनुकूल परिणाम तो यहाँ पे हारने के, या फिर देखो इस टाइप के क्वेश्चन में सिंपल आपने जो करना है प्रायिकता निकालनी है। ठीक है, कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनको आप डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो रेशमा के जीतने के यहाँ पे हम सीधा निकालते हैं प्रायिकता, रेशमा के जीतने की प्रायिकता। ठीक है, एक की प्रायिकता दे रखी है, दूसरे की निकालनी है, तो हम हमेशा निकालेंगे वन माइनस जो आपको दे रखा है उसमें से माइनस कर देना है। जब आप एक में से जीरो दशमलव चार दो को क्या करेंगे, सॉरी छः दो को घटाएंगे तो ये जो आ जाएगा आपका जीरो दशमलव तीन आठ आ जाएगा। ठीक है, संगीता की जीतने की प्रायिकता दे रखी है, यानी इसमें देखो सिंपल सा क्या था, एक के जीतने की प्रायिकता दे रखी है, दूसरे के जीतने की प्रायिकता निकालनी है, और आपको पता है प्रायिकता कभी भी जीरो से छोटी व एक से बड़ी नहीं होती है। तो सिंपल आपने क्या कर दिया, एक में से जो आ, पहले वाले की दे रखी है उसमें से माइनस कर दो, वो दूसरे के जीतने की प्रायिकता आ जाएगी। इतना तो आप खुद ही कॉमन सेंस यूज करके हम निकाल सकते हैं इसमें इसलिए ना, तो इसमें तो कोई डाउट नहीं रहना चाहिए।
रेशमा के जीतने की प्रायिकता सिंपल हमने क्या किया, एक में से जीरो दशमलव छः दो को घटा दिया। अब कई बच्चे होते हैं जिनको घटाना नहीं आता है ना, कई बच्चे हैं जीरो दशमलव तीन आठ है, और ये ध्यान रखना है आपने कि पॉइंट के नीचे हमेशा पॉइंट आना चाहिए। अब एक आपकी क्या है पूर्णांक संख्या है, तो इधर हम जहाँ नहीं है हमारे पास संख्या तो हम क्या लगा देते हैं जीरो जीरो, सिंपल जीरो में से आठ जाएगा नहीं, इधर से एक हासिल लेंगे, फिर यहाँ से एक आएगा तो दस में से आठ जाएगा दो, इधर बचा नौ, नौ में से तीन जाएगा, बचेगा आपके पास कितना बच्चों छः, है ना। तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं आंसर। तो जब आप एक दशमलव इसमें से देखो एक, एक में से जब आप तीन आठ घटाओगे तो दूसरा किसका आ जाएगा, संगीता की जीतने की प्रायिकता, और फिर अगर संगीता के दूसरे रेशमा के जीतने की प्रायिकता निकालनी है तो सिंपल से आप छः दो को घटा देंगे एक में से, ठीक है। तो इसका आंसर सिर्फ इतना ही है, कोई कंफ्यूज नहीं होना है इसमें। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न भी वही है, सेम चीज, होने और ना होने की पता होनी चाहिए यहाँ पे आपको। तो इसमें है सविता और हमीदा दो मित्र हैं, इसकी क्या प्रायिकता है कि दोनों के जन्मदिन भिन्न भिन्न हो, ठीक है, दोनों का जन्मदिन क्या है भिन्न भिन्न, पहला चीज आपने जो निकालनी है। तो ऐसे एक ही पॉसिबिलिटी होती है पूरे साल में कि दोनों का जन्म एक ही दिन हो, क्योंकि लड़की एक है वो भी एक ही है और ये भी एक, तो एक दिन अगर दोनों का सेम दिन बर्थडे हो तो ऐसे दिन कितने हैं एक, तो दोनों के एक दिन, दोनों के जन्मदिन भिन्न भिन्न, यहाँ पे हम अनुकूल परिणाम लिख लेते हैं, भिन्न भिन्न होने के अनुकूल परिणाम, होने के ऊपर आपने फॉर्मूला देख लिया, होने के अनुकूल परिणाम। एक दिन अगर टोटल देखो लीप ईयर नहीं बोला है तो टोटल हमको पता है एक साल कितने दिन का होता है तीन सौ पैंसठ, तो इसमें से एक ही दिन पॉसिबिलिटी बनती है कि दोनों का दिन जो बर्थडे हो एक ही दिन हो, सेम दिन हो। तो जब हम तीन सौ पैंसठ में से एक दिन निकालते हैं बचते हैं हमारे पास तीन सौ चौंसठ दिन, यानी अलग अलग दिन होने के जो अनुकूल परिणाम है तीन सौ चौंसठ। अब यहाँ पे हम सिंपल से क्या लिख लेते हैं प्रायिकता। यहाँ पे हिंदी में आप पूरी लाइन लिखेंगे कि दोनों के जन्मदिन भिन्न भिन्न होने की प्रायिकता, तब आपका आ जाएगा अनुकूल परिणाम बटे कुल संभावित परिणाम। तो अनुकूल परिणाम हो जाएंगे तीन सौ चौंसठ और इसकी जो कुल संभावित परिणाम है तीन सौ पैंसठ, यानी तीन सौ पैंसठ में से तीन सौ चौंसठ दिन ऐसे हैं जब उनके जन्मदिन हो सकते हैं। ये तो हो गया आपका पहला नंबर। इसमें दूसरा बोला है कि अलग अलग होने की प्रायिकता। अब आपने यहाँ पे पी ई निकाल लिया है, अब आपको पी बार ई निकालना है, पी नॉट ई निकालना है, यानी ना होने की प्रायिकता निकालनी है। तो एक दिन ना होने की प्रायिकता मतलब एक दिन होने की प्रायिकता निकालनी है, एक दिन होने की प्रायिकता।
आगे आपने पूरी लाइन लिखनी है, दोनों के जन्मदिन एक ही दिन होने की प्रायिकता। तो सिंपल एक में से आपने जो होने की, ना होने या होने की प्रायिकता निकालने के लिए हमेशा आपने एक में से माइनस कर देना है। तो तीन सौ चौंसठ बट्टे तीन सौ पैंसठ, इसको आप सिंपल सॉल्व कर लेंगे तो आ जाएगा कितना, तीन सौ पैंसठ। यहाँ पे देखो हर बराबर करेंगे तो यहाँ चलेगा तीन सौ पैंसठ माइनस तीन सौ चौंसठ बट्टे में आ जाएगा पूरा तीन सौ पैंसठ। भिन्नों का जोड़ घटाना आप सीख ही चुके हैं ऑलरेडी। तो तीन सौ पैंसठ में से चौंसठ जाएगा, बचेगा आपके पास एक बट्टे तीन सौ पैंसठ। यानी कि ऐसे कितने दिन आते हैं, कैसे दिन कितने दिन पॉसिबल है कि दोनों का जन्मदिन किसी एक दिन हो, तो एक ही ऐसा दिन है। और कितने दिन ऐसे हैं जब उनका जन्मदिन अलग अलग दिनों में हो सकता है, तो ऐसे तीन सौ चौंसठ दिन है जहाँ पर उनके बर्थडे पॉसिबल हो सकते हैं अलग अलग डे पर। फिर चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पर। लास्ट में इसके बाद एक क्वेश्चन और है। ये प्रश्न है आपका, एक बक्से में तीन नीले, दो सफ़ेद और चार काले कंचे हैं, बताना है सफ़ेद होने की प्रायिकता, नीले होने की, लाल होने की। बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं जो जो आपके पास कंचे हैं। पहला है आपका नीला, तो नीले कंचे लिख लेते हैं पहले, ये अनुकूल परिणाम है सभी के, ठीक है। नीले कंचे आपके पास तीन, फिर है सफ़ेद कंचे, सफ़ेद कंचे आपके पास है दो, और फिर है लाल कंचे, लाल कंचे आपके पास कितने हैं, चार, और कुल कितने हैं आपके पास कंचे, तो चार पाँच छः छः सात आठ नौ, कुल कंचे आपके पास हो गए नौ। तो पहला नंबर क्या लिखते हैं, सीधे सीधे सफ़ेद होने की प्रायिकता, सफ़ेद कंचे होने की, सफ़ेद कंचे की प्रायिकता। इससे ऊपर आपने एक लाइन और लिख लेनी है अनुकूल परिणाम वाली, ठीक है। फॉर्मूला मैं यहाँ पे आपको दिखाई देता हूँ। ये देखो होने की प्रायिकता है, होने की प्रायिकता देखो क्या होती है, अनुकूल परिणाम बटे कुल संभावित परिणाम। तो आपने पहले लिखना है सफ़ेद कंचे होने के अनुकूल परिणाम, आप वहाँ पे लिखोगे कितने हैं सफ़ेद कंचे आपके पास, दो। फिर उसके बाद लिखना है आपने सफ़ेद कंचे की प्रायिकता, तो इसका हो जाएगा अनुकूल परिणाम, यहाँ पे आप सूत्र देख ही रहे हैं, अनुकूल परिणाम बटे कुल संभावित परिणाम। तो सफ़ेद कंचे आपके पास अनुकूल परिणाम कितने हैं, दो, कुल परिणाम कितने हो गए, नौ, ठीक है। कुल परिणाम आपके पास कितने हो गए बच्चों, नौ, तो दो बट्टे नौ पहले वाले का आंसर हो जाएगा। दूसरा है नीला, नीले कंचे की प्रायिकता, उसमें भी आप पहले ऐसे लिखेंगे अनुकूल परिणाम नीले कंचे की प्रायिकता। एक लाइन आपने जरूर लिखनी है कि नीले कंचे होने के अनुकूल परिणाम, तो आपके पास कितने हो जाएंगे नीले कंचे, तीन, ठीक है। उसके बाद आपने लिखना है नीले कंचे होने की प्रायिकता, ये अगली लाइन में लिखना है, प्रायिकता बराबर हो जाएगा अनुकूल परिणाम, तीन लिख दिया, बट्टे में कुल संभावित परिणाम नौ, इसको आप सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा एक बट्टे तीन आंसर, ठीक है। तीसरा है आपका कौन सा, लाल, तो ऐसी लाल कंचे की प्रायिकता होने के अनुकूल परिणाम कितने आ जाएंगे, चार, फिर लाल कंचे होने की प्रायिकता अनुकूल परिणाम यानी चार और कुल संभावित परिणाम नौ, तो इसका आंसर हो जाएगा चार बट्टे नौ, दूसरे वाले का एक बट्टे तीन और इसका दो बट्टे नौ। तो इस तरह से ये क्वेश्चन भी आपका हो चुका है कंप्लीट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न है कि आ, कोई लड़की क्या कहा है, कोई लड़की है, क्या है, हरप्रीत, ठीक है। हरप्रीत दो भिन्न भिन्न सिक्कों को एक साथ उछालती है। दो भिन्न भिन्न सिक्के, वो बोल रहा है एक का भी हो सकता है, दो का भी हो सकता है, बट उसमें हमें बताना है कि चित आने की प्रायिकता। तो आपको पता है कि एक सिक्के में क्या होता है, एक हेड होता है और एक टेल होता है। दो सिक्के हैं तो दो सिक्के में क्या हो सकता है, अब मान लिया एग्जाम्पल हमने पहले वाले को उछाला, हेड आया, दो सिक्के एक साथ उछाल रही है ना, ऐसे कहा उसने कि भिन्न भिन्न सिक्कों के एक साथ उछाल रही है, तो पहले सिक्के में हेड आ गया, दूसरे सिक्के में भी हेड आ गया, एक पॉसिबिलिटी है। फिर हमने दोबारा उछाला, पहले में हेड आ गया, दूसरे में टेल आ गया। फिर दोबारा उछालेंगे, पहले में टेल आ गया, दूसरे में हेड आ गया। या ऐसा भी पॉसिबल है कि दोनों में क्या आ जाए, टेल आ जाए, यानी ये चार आपके अनुकूल परिणाम संभव है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे कि दो सिक्के उछालने पर अनुकूल परिणाम, दो सिक्के उछालने पर उछालने पर अनुकूल परिणाम। तो अनुकूल परिणाम कितने हो जाएंगे टोटल, चार। देखो एक दो तीन चार, एक चित या पट, ठीक है, चित या पट आपका क्या हो जाएगा, चित यानी हेड। तो यहाँ पे अगर हम चित की बात करें, ये आपका एग्जाम्पल नंबर है कौन सा, नौ। तो यहाँ पे देखो जो चित आएगा तो चित आने के जो अनुकूल परिणाम है वो हो जाएंगे आपके हेड, ठीक है, यानी हेड हमारे पास कितने हैं, तो कम से कम एक, तो यहाँ पर भी एक हेड है, यहाँ पर भी हेड है, यहाँ पे हेड है, बट यहाँ पर नहीं है। तो चित आने के अनुकूल परिणाम कितने हो जाएंगे, सॉरी सिक्का उछालने पर ये कुल परिणाम है, ठीक है, अनुकूल नहीं है, कुल परिणाम है। तो ऐसे ही लिखेंगे हम चित आने के अनुकूल परिणाम, चित आने के अनुकूल परिणाम कितने हैं, अनुकूल परिणाम तीन। देखो एक दो तीन, यहाँ पे चित है ही नहीं, पूरा टैल है, है ना, हेड आने के बोला है। तो फिर चित आने के अनुकूल परिणाम ने लिख लिए, फिर लिख लेते हैं प्रायिकता, यानी चित आने की प्रायिकता। सूत्र आप ऊपर देख ही रहे हैं, अनुकूल परिणाम बटे कुल संभावित परिणाम। तो अनुकूल परिणाम आपके तीन और कुल संभावित परिणाम कितने हैं, चार। तो इस तरह से आपके चित आने की प्रायिकता के जो प्रायिकता है, ठीक है, वो कितनी हो जाएगी, तीन बट्टे चार। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और ये जितने क्वेश्चन आज आपने देखे हैं सारे ही most important है, तो इन सभी क्वेश्चंस को आपने अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपको board exam में अच्छे मार्क्स लेकर के आने हैं। तो मिलते हैं बच्चों, फिलहाल अभी आपके जो most important examples की वीडियो थी वो हो चुकी हैं कंप्लीट। अब इसके बाद जो आपके थोड़े बहुत पार्ट बचे हैं और जो most important questions बचे हैं उनको भी आपके सामने बहुत जल्दी लाऊंगा, तो चैनल के साथ जरूर जुड़ जाइएगा। बाकी अब आप लोगों के दूसरे सब्जेक्ट की तैयारी स्टार्ट होने वाली बहुत जल्दी, तो आज की वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त। और आप सभी को best wishes for your board exam. अच्छे से तैयारी करते रहो, जहां पर भी किसी भी सब्जेक्ट में जो प्रॉब्लम आ रही है आप एनी टाइम कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगेन आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं, अच्छे से तैयारी करें और अच्छे अच्छे नंबर लेकर के आए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much watching for this video.